हालो बच्चों मैं आपकी उर्मिला टीचर आप सभी का स्वागत करते हूं हम पढ़ रहे थे बीए बीए का चैप्टर एट वितियस संचालन और इसमें हमने तीन पार्ट पढ़ लिये हैं आज हम पढ़ेंगे इसमें पूंची धाचा याना क्योंकि इसमें हमने यह सब परतों के बारे में पढ़ा जित्य निळने और यस पढ़ने के बार आज हम शुरू करने वाले। हैं पूंजी धाच्चा यानि कैपिटल स्ट्रैक्प्च्छर किस потреб और का होना चाहिई डां चैंए इसकी विचार्ष और व्याख्या वितिय योज्जणा के दो मेहटपुन पहलूं है एक तो है पूंजी की आफस्रकता का अनुमान यहिन कितनी पूंजी की आफस्रकता होगी जब हम विवसाई करें अनुमान अर्था water पुंझी करन के प्रयस के मारे दिमाग में चलता है अज़uno पूंझी आ सकता होगी कैसे लगाएंगे और पूंझी के प्राप्ति स्थानिंट करना यानि पूंझी आयगी किदर którego से ने कि यह दोनों चीज़े हमारे दिमार्ट में चलती रहें दिए कि कितना पैसा लगेगा और दूसरा हमारा पैसा आएगा कहां से अब हम पढ़ दें कंपनी के अलग अलग प्राप्ती स्थानों से आवशक पूंजी कोश्ट प्राप्त कर सकती है कंपनियां क्या करती है जहां उनको लगता है कि हमारे पास यहां यहां से पैसा आ सकता है उस उस प्राप्ती स्थान से जितनी आवशक पूंजी होती है वो जाती है यानि अपने और एकत्रित किर जाती है कंपनी विवित प्रकार की जामी गिर्यान जैसे equity also preferens and debenture आदी नेगरमिद करके पहुझी प्राप्ट करती कमड़े पैसा कैसे प्राप्ट करती है अपने शेर्स निकाल के निर्गमित करके अब शेर्स में अलग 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 के नाम है यह अलग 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 के नाम है यह अलग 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 प्रकार के अंशो को निकालती है आम जनता उनको खरीकती है उनके हकदार बनते हैं अंशिदारी बनते हैं और उसके द्वारा ही कंपन इस अमध में निन्य कौन लेगा वित्यसंचाल को क्योंकि उसी को पता है कि यह में एक कम्पणी में किस किस तरहे के से प्राप्त हो सकते हैं तो उसके आनूसार हो जेलेगे नहीं बड़ी बड़ी कंपनियों में अंश निकाल करके पैसा प्राप्त एकत्री तक किया जाता है तो अभी हम पुझी डाचार्था पुझी प्राप्ति के विविद इस्थान जैसे की एक्विटी अंच, प्रेफ्रेंज अंच, रिवेंचर, सुरक्षित कोश और रिण कोश का अब ऐसा तो है नहीं कि पैसे लेलोगे तो आप देऊगे नहीं यानि हम रिण के आधार पर भी कितना पैसा कंपनी को आवशक होती है इस अंदर में गैस बंड के कथा अनुसार अब इसके अंतर कि अलग लग अर्थिशास्ति होते हैं तो यह गैस्टन बंड के अनुसार यह कुछ कहना चाती है बोलते हैं कि जामीनगिरियों के प्रकार संबंधि कंपनी के epsilon होते हैं यानि पर्चा होते हैं मतलब कंपनी के पास अगर पैसे क्या आशकता होती है जाएरत होते हैं कत्रित करनी रहती है तो वो क्या शीजच करती है उनके बदले में पूझी एकत्रित करके अपनी कमपनी का विकास करती है अब है इसकी व्याख्या सरज शब्दों में पूझी धाचा अर्थाथ कमपनी के दुआरा अपनी आउशक पूझी प्राप्ती के लिए उप्योग में लिए गए विविद इस्थानों का मिश्रम सिदी सिदी वाशा में अगर हम कहना चाते हैं तो क्या कि कमपनी को जितनी आउशक पूझी के जुरत होती है काम में जितनी उन्हें लेनी होती है, उस पुझी को किस प्रकार से प्राप्त, यानि जो उस्थान की वो पुझी को प्राप्त कर सकती है, उसे कहते हैं पुझी का धाचा होग लेंड के अनुसार वो तो तो गेस्टन बंड के अनुसार अब हैं होग लेंड के अनुसार वो क्या कह रहे हैं पूजी धाचा अर्थार द्रव्य प्राप्ति के लिए द्रव्य में पैसा मनी के लिए कंपनी के द्वारा निर्गमित जामिन गिरी और उप्योग में लिए गए विविद प्राप्ति स्थानों का विस्तार उनके बीच की मात्रा यानि किस प्रकार से आप पूजी को एकत्रित करें क्या क्या प्राप्ति स्थान है उसके द्वारा जो एकत्रित होती है वो होती है कितनी मात्रा में एकत्रित होती है वो होती है पूजी यह किसका कतन था होग लेन का कतन था अब है आदश पूजी धांचे के लक्षन यानि आ पहला है इसमें सरलता कम से कम प्रकार की जामेंगीरियां निर्गमित की जाए यानि कम से कम प्रकार की जामेंगीरियां लोगों को दी जाए तो प्रत्बंद के द्रश्टी से पूंजी डाचा सरल होता है उसका कारण क्या होता है कि हमारे ज्यादा जामेंगीरिया भार भी न निकलती है और हमें जितनी पैसी की जुरत होती है उपयोग में जित्ता लेना बस उतना ही हमें कोश एकत्रित करना पुझी धाचा त्यार करने के लिए दूसरा या अदस पुझी धाचे का लक्षन है दूसरा है लाब दायकता कंपनी का लाब अधिक्तम रहे यानि कोई भी कॉझी वह कंपनी आये चाहिए कि उसका लाब अधिक सथी किस प्रकार से हो सकता हैJa इसकी पुझी धांचे की यौजना होनी चाहिए यानि पैसा अगर लेना भी है कंपनी को तो किस प्रकार से कि उससे कंपनी को फायदा जादा हो एसा नहीं कि लेश लें और उसके फिर ब्याज वगरा रेन वगरा चुकाया जाए उनके करदार हो गए देंदार हो जाए ऐसा नहीं अधिक्तम लाब की को ध्यान में रखकर ही पूंजी के ढांचे की योजना करनानी चाहिए कि हमें पूंजी लेनी दो है लेकिन उसका डाचा तयार करना चाहिए तीसरा है प्रयाप्त वित पूंजी डाचे में विवित प्राप्ति स्थानों का संयोजन इस प्रकार करना चाहिए जिससे प्राप्त वित प्राप्त हो जाए यानि जब प्राप्त पैसा ह आच्छा सम्मंद रंखना चाहिए यानी से प्राप्त यानी जितना हमें पैसे प्राप्त हो सैंगर के जोथा है परीवतन शेल था कंपनी-का नाचा असा नहीं कि बस एक बार बनाया तो चलता रहा नहीं वो बदलता हुआ होना आवशक है जिसे परिवती परिस्थिती में और आफशकता कि अनुसार उसमें परिवतन किया जब भी जड़ा तो परिवतन करने अपनी कंपणी में तुक कर सके इस प्रकार का ढाचाओना चाहिए ऐसा नहीं स्थिर हो गया कैसी तो चीज की तो बदल करें कोई नुकसान होगा तो आप उस चीज को बदल सकते हैं आप अपने उसट बीद इंपर लो बदल कर जो भी जो बहुंत करते हैं अप को सती blow escuch को परिवतित कर सकते हो असी परिश्थिती में जब आपका लोस होरा हम क्यों करते अपने फाइदे के लिए यानि लाप के अनग लिए, तो कमपनी का ढाचा भी इस प्रकार का होगा, ताकि कमपनी को अधिक से दी गए, लाप किस के दोरा हो सकता है, तो उसके अनुसारी उने परिवतन भी कर लेना चाहिए, फिर है मित्वीता, पूंजी ढाचे में विविद प्राप्त लिए तो यहां नीं पुणंत करना तथा रही लगा आड़ा चैब करने के बाद ऐसे हो जिस continent बाद ऑब मैं आधिक फाइदा बस्ट काम में ने कमपनी में फाइदाना चिजिसices लागत कम रहे पुंजी और ऊधार की मोंजी के बीच रिच संतुलन बना लेना चाहिए। यह वम्यवार पैसा करण के लेकि नियुके क्योंकि जिता हम कमाएंगे उतना तो हम कर्दार उधार के पुंजी वाले को दे देंगे इसलिए उन दोनों में संतुलन बनाना भी आवश्यक है ताकि मालिक की जो पुंजी है उसमें ही बड़ोत्री हो पी जाए जो आपका डायत है कमपनी के लिए जीसना अपना दायत्यत्त समरके जो पैसा लगा है समय पे उसका बुख्तान होना आवश्यक है वो कारण कैंगे कि अगर समय बुख्तान हम किसी का कर देते है तो दुबारा से भी हमें कहीं से भी पैसा माल सब चीजे मिल सकते हैं किसी लेंदारों को उनके समय के अनुसार अगर हम पैसा नहीं देते तो उसमें हमारे काम में समस्याइं कड़ी हो सकती है फिर है आकर्शन विविद विन्यों करताओं को विन्यों करने के लिए आकर्शित करें ऐसा होना जे आप सामने वाले को यह हमारे उपर है कि हम सामने वाले को अकर्शित किस प्रकार से कर सकते हैं क्योंकि हमें कंपनी में अधिक पुंजी के आवशकता होती है तो इस प्रकार का काम करें जो पैसा लगाता विन्यों करता को जो भी पैसा लगाना चाहता है तो उस विन्यों करता को हम इस प्रकार से आपको इतना अधिक हम उत्पादन वगरा करके आपको इतने जादा से ज्यादा लाप की प्रक्ति हो सकती है इस प्रकार से उसको आकर शित करके उसका पैसे हमने में लगवा सकती है अब एन नाइन पॉइंट है सूध रड़ता उधार की पुंजी के मात्रह इतनी अधिक नहीं होनी चाहिए यानि जितनी ज्यादा पैसा अधार हो जाता है उतना ही कंपनी के सित्वेख बोज हो जाता है हैं यानि कितना होना चैसा होना चाहिए जितना की वह दे सकते हैं प्योंकि जितनी ज़्यादे उधर पुंची फिर उसके बदले में उसको ब्याज भी देना पड़ता ह东西 इंजी कर सकती है फिर यो कम पढ़ पे थे पैसे पूंजी दाचे के प्रकार है। एक्विटी अंच का पुझी धाचा, दूसरा एक्विटी अंच के साथ प्रेफरेंच अंच का पुझी धाचा, तीसरा एक्विटी अंच के साथ डिबेंचर का पुझी धाचा और एक्विटी अंच के साथ प्रेफरेंचर का दाचा और अब हम पढ़ेंगे पुझी धाचे क को प्रभावित करने वाले तत्र की पुझी धांचे को कौन-कौन से अशित तत्व हैं जो प्रभावित कर सकते हैं उसके बारे में हम अब पढ़ेंगे पुझी धांचे को प्रभावित करने वाले तत्व दो होते हैं एक आंत्रिक तत्व दूसरा बाहिया तत्व आंत्रेक्त अत्र व्यवसाय का प्रकार, यानि किस प्रकार का व्यवसाय होना चाहिए, फिर दूसरा है व्यवसाय का कद, कितना विस्तार होना चाहिए, तीसरा है व्यवसाय की आहिका अनुमान, अब आहिका अनुमान अम बस संभाव नहीं लगा सकते हैं, ऐसे तो आमें पत पूंजी बाजार में तेजी मंदी की परिस्टी सेकंड पूंजी बाजार में प्रह वर्तमान ब्याज की दर क्या चल रही है पूंजी बाजार में परिस्टी सेकंड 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 परिस्टी स अंत्रिक तत्यु में सरसब जाला पोइंट हमारा व्यवसाइब का प्रकार यानि किस प्रकार का व्यवसाइब है उत्पादन करने वाली विश्याल उद्योगी के काई में इस्थाई पुंजी के आवशकता अधिक होती है जो बड़े-बड़ी कंपनियां होती है बड़े-ब जबकि व्यापारी कंपनियों में इस्थाई पुंजी के आवशकता कम होती है उद्योगों में तो ज्यादा इस्थाई होती है लेकिन जो व्यापारी कंपनियां होती है उसमें इस्थाई नहीं होती है क्योंकि उसमें पैसों के आवशकता कम होती है और उद्योगों में ज और चैनल कियों भी विविए करने कि व्मक्राइफ यार चोटी तो उसका पैसा अधिक महत्रा में लगता है के बड़े विवसाई का बड़े कद की कईयों की प्रवर्थियाद विशाल हमाने पर बड़े बड़े जो कद इसमें स्थाई पूंजी की आशक्ता और प्रमान भी विशाल यानि पैसा भी बहुत आता है और वह काफी विशाल यानि काफी बड़ा उत्योंगों में आता है और छोटे लगू अक्यार की द्योगों को इस्थाई पुझी में कम और व्यापार यह लोग करते हैं उनमें और भी कम-पुझी की आवशक्ता होती है क्योंकि जब हम सोच के चलने कि यह व्यापर करना आसा नहीं है एक साल के निये जब तक कोई चले लाब देती तब तो चलती है लेकिन उसके अनुसारी में पुझे लगते हैं व्यापर ही है तो उसमें कम पुझे लगेगी लगूद्यूग है तो उस से थोड़े ज़्यादा लगे उत्पादन जो खोलते उसमें काफी अधित मात्रा में पैसे कि आवशक्ता पड़ती है तीसा पॉंड मारा विवसाई की आई का अनुमान लेकिन जब ऐसे मान करते हैं वहां का वहां का का काम हो चाहिन हो हमारी फिक्स हो जाती है वह इतनी तो देंगे देंगे लेकिन जब इसे विवसाई है विवसाई खुद का है तो कभी विवसाई में आपको ज्यादा भी पैसा मिल सकता है कभी आपकी इंकम कम भी हो सकते क्योंकि हम कुछ भी नहीं कह सकते कभी ज्यादा सामा निकलता कभी कम निकलता कभी माल किसी को सही नहीं लगता कभी किसी में परिवतिन हो जात एक अंताजा लगा जाएं Kayamara अधिक हमें अधिक आधिक में तो उसके लिए क्या करते हैं कि एक अंधाजा लगा जेते हैं हैं और जो उन्होंने company में जो पैसा लगा है तो यह सोच कि इसमें अधिक लाःं डाप किस प्रकार से हो MEM कि गानुमानिये सब चीजे के लापराप्त करने के लिए वो कम से कम लागत में अधिक से दिक उत्पादन करेंगे तो उनकी इंकम में फरक पड़ेगा उनकी आई भी बढ़ जाएगे अन्याता उनकी आई भी नहीं बढ़ दी इसलिए इन आई इस्थिरोरिसी हो सकती है चोथा पॉइंट है संपत्ती का विवसरू और आवशक्ता विशाल पहमाने पर संपत्ती की ववसाई में अधिक आवशक्ता हो बड़े पहमाने पर जो संपत्ती की ववसाई है तो उसमें अधिक पैसे के आवशक्ता होती है तब पुंजी डाचे में एक्विटी अंशो की अधिक मात्रा होती है। इस्थाई समपत्ती में विनयोग अधिक होने के कारण। अब इस्थाई समपति जो भिड़े वड़ी कारण यह समपत्ती जो भी। वाट कि विचार्न शोग dew Tech's life कि शौब से की से में खरीद लें तो कफी मेहेंगी विंप लिए इसहों सोचते हैं कि थो खरीद Pandemie father नहीं कि खरीद कर दिमाड करता कि थो किराय पड़ेंगे तो किराय देना पड़ेगा लेकिन पता लग लग कि खरीदेंगे से टोंगर भर खरीद ले ताकि यह मारे हो जाए फिर जो नफः नुकसान जो भी हो खरीद भिक्री लाब आने वह सब हम सैन कर लेंगे अपने विचार होते हैं अपने हैं सोच होती है पाने संचाल को की मनो उ ररती है यदि कमपनी के संचालक, कमपनी पर अपना संचालक के नियंतरन बनाये रखना चाहते हैं, जो संचालक करने वाले हैं, अपने कमपनी यानि उनके जो भी कमपनी चलाने वाला विज़े जो व्यक्ति होता है, उस पर अपना जो चलाने का जो तरीका है कमपनी को किस प्रकार से आगे बढ़ा जाकर उस पर वो नियंत्रन रखा जाए नियंत्रन रखे तो वे अधिक मात्रा में एक्विटी अंशिना निर्कमित करके प्रेफरेंश अडिवेंचर पाद दिखादा रखते हैं कि असे अंशों को हमें निकालना पड़ता है जिस holistic वॉर्ण हमें पैसों की अदेकाषिक्ता हो तasting स्प्रकार के अंशुकों जाधा से जदा निकाला जाता है ताकि हमारे कंपनी में जों पूंजी के अव्शक्ता हो तिसमें अधिक मात्रा में हमारे पास पूंजी एक कुछ तो जाए शेक्स पोईंट है विद्टिया आवशक्ता है अल्प मात्रा में पूंजी के आवशक्ता वो यानि कम मात्रा में अगर पूंजी की जरुत पड़ती ने अब पर पार बड़े में इंश बी उसके अनुसारी को निर्गमित करेंगे कितनेज जादा जुरत हमें पैसों की पड़ती है उसके अनुसार निर्गमित किया जाता है प्रन्तु विशाल पुन्जी कोष़कि यह था जब हमें पैस fier कम पैसे कन कम पैसों की जड़ुत कप पड़ेगी जब हम व्यावसाय कंपनी शुरू करेंगे चोटी कंपनी करेंगे करेंगे तो हम इस तर लेकिन कम जिसमें पुंजी की लागत कम हो ऐसे कंपनी में तब परन्तु विशाल पुंजी कोष्ट के आशकता हो और मान लीजिए अगर आपको बहुत जादा पैसे के आशकता हो कंपनी में लगाने के लिए तो विवित प्रकायर की जामें गिरिया निमित करने पड़ते हैं फिर क्या तो कंपनी ऐसे में इस प्रकायर की जामे गिर निरागमित करेगी इसके हलावां पुंजी धानचा तयार करते हैं में और जब पुंजी धानच को तयार किया जाता है वस्वक्त समय के उद्देशिय你要 sniff यानि इतना पैसा आगा उसको किस प्रकाया नहीं ये धान्य तयार किय जाता है उस वक्त लंबे समय के दे यानि और जो भी पैसा लगाया जाएगा वो लंबे समय को के उद्देशों को ध्यान में रख करके ही लगाया जाता है योजना अब उसके लिए एक आने वाले समय की योजना बनाई जाती कि किस प्रकार से पैसा कैसे लगाया जाए ताकि लंबे समय तक हम अपने उद्देशे की प्राप्ति कर सके भावी विकेस की संभावना अब उसके लिए क्या है कि अधिक से दिविकास भी हो ना उशक है क्योंकि पैसा जब लगाया जाता है तो यह सब चीजे पहले ही ध्यान में लगाया जाती है आपका लक्षे क्या है आप से दीक स्थार करने की आपके अगर संभावना है तो हमें पूंजी धाचे को पहले से ही त्यार करना पड़ता है अिसके लिए भविश्य में कतनी वित्याव शक्तायविद्ध करना पड़ता है और अब यह सब सिर्फकर हम करते हैं अनौन लगा लेते उसके लिए हमें सबस जो भी देशे हमने तियार किया है देशे के बिचे कंपनी चलती है तो जो हमारा देशे है जो हमारी यूजनाए है और उसके दोरह जब हम विकास करें तो इसके लिए हमें कितने पैसेगी आने वाले समय में आवसकता पड़ेगी और यह चीज तो ध्यान रखनी पड़ती है पिर इसको जो रहे पास अन्शो के मज़ऄ क отвеч ही उसे हमें की चाठ से लगाना है यह सब चीजे भी ध्यान में रखनी पड़ती जब वित्ती्क्ति आवसक्ता होती जब पैसों के आवसक्ति थी ताब और ईसके बाद हैं पूंजी के आवसक्ता को समय सातों kalo मारा यदी पू पुंजी लंबे समय तक चल रही है तो पसंद करेंगे सबसे पहले गुण से एकविटी अंश देंगे उसका काड़ने की लंबे समय तक पैसे चीए तो वह ऐसे अंश है यह जो लंबे समय है अधिद समय के लिए प्याशकता होती है में क्या skill करतीय को पैसे के अवसकतां के लिए लिए देवेंचे होते हैं इस ऊथे यही होते तो यह निकालती तब कंपनी तब निके पास पैसा यानि पूंजी हो जाती है और छब कुछ समय के लिए पैसे काना शेगत होती तो डिमेंचे आधां सी दिये जाते और दिया जाते हैं और अगर बूदед को पैसों की आवशक्ता अधिक या कम दोनों में से कोई भी हो सकते यानि किस प्रकार से आपका वेवसाई यह उसके अनुसारी आपको इनकी पैसों की आवशक्ता भी होती है तो आज यह हमने पढ़ा था पूंजी दाचा यानि पूंजी का दाचा किस प्रकार से होता है आज हमने पढ़ा पूंजी दाचा इसमें हमने इसके आदश पूंजी दाचे के लक्षन के आदश पूंजी दाचे के लक्षन क्या क्यों होते हैं यह हमने साथ पॉइंट पढ़े थे उसके यह सरलता, लागधायता, प्रयाप पुष्ट प्रिवतन शिलता मेत्वेता संतुलन तरलता अकशन और सुध्रता यह हमारे आदश पुंजी के लक्षन है उसके बाद हमको हमने पड़ा कि पुंजी प्राप्तिके चार्प्रकार होते हैं इक्विटी अंच के साथ प्रेफरेंश और फिर फॉर्ट था इक्विटी अंच के साथ प्रेफरेंश और यानि इन चारों के द्वारा और उसके बाद हमने पड़ा पुंजी के दांचे के प्रवका को प्रभावत करने वाले ततों जो दो है तो आज हमने आंत्रिक तत्व प कमपनि में पैसों के आफशता होती है पैसों के द्वारा ही हम कमपनी का जो विश्टार कर सकते हैं विश्टार से कानुमान भी हम एक अनदाजा लगा सकते हैं क्योंकि यह इस्थिर नहीं होती फिर संपत्ती देघ्ण विजनेस को बढ़ाएंगे विफसाइब अधर यदा पेसो के आवशक्ता पती है तो आपको उस्चाल को यहां पेंसे को बढ़ाएंगे विफसाई को बढ़ाते हैं उस प्रकार से आपको कम या ज्यादा पती है कि ज़ादा पैसो के आउशकता पर यह लंबे समय के लिए तो आप अप कम पैसो के लिए आप इक्वेटी आश्य निरकर मिद करके कमपनी में पैसा एकटा कर सकते हो इस परकार से हम पैसा एकटा करके जो पुंजी लगाई जाती है उसको इकत्रित कर सकते हैं और फिर था उस इस्थाई हुती है नहीं लंबे समय के उल्लियों होती तो कौन से अन्चा में निर्कमित करने पड़ते हैं और कम समय के लिये होती है तो हमें किस प्रकार के अंशों के दोळा पुंजी प्राप्त करनी चाहिए की जा सकती है तो आज का lecture हम यहीं पर रोकते हैं आगे का continue हम कल करेंगे वो यह भी हमारा बीए चलेगा जब तक एक chapter complete नहीं होता हम दूसरा subject नहीं होताएंगे तब तक के लिए Thank you everyone Bye बच्चो और यह उमीद करती हूं कि आप लोगे पढ़ेंगे यह काफी बड़ा chapter है हमारा लेकिन आप अगर इनको साथ साथ पढ़ेंगे तो सब कुछ कवर हो जाएगा Thank you everyone Bye बच्चो